अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel foody Heena. कैसे हैं आप सभी? आज मैं बनाऊंगी soyabeen chaap विद ग्रेवी, जो बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो मेरी ये रेसिपी सीखने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है soyabeen chaap. इसे मैंने कट कर लिया है और कट करने के बाद इसे मैंने बॉयल कर लिया था। पानी आप इतना लें कि बस ये डूब जाए और इसमें हाफ़ टी स्पून नींबू का रस डाल दें पानी में और इसे बस एक उबाल आने पे उतार लें। और ठंडा होने के बाद इसे आप बाद में कट कर लें या पहले कट करके बॉयल कर सकते हैं। तो ये मेरा रेडी है। और ग्रेवी के लिए देख लेते हैं मसाले। यहाँ पे लिया मैंने वन टीस्पून भुना ज़ीरा पाउडर, टू टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। और खड़े गर्म मसाले मैंने लिया है दो छोटी इलायची, चार से पाँच लौंग है और एक टुकड़ा दालचीनी का। तो ये हमारे सूखे मसाले हैं। और टमाटर मैंने लिए है तीन से चार बड़े टमाटर, मैंने इसको बारीक पेस्ट बना लिया है। और 200 ग्राम दही लिया है, ये मीठी दही है। और टू टेबल स्पून मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। और दो मीडियम साइज़ के प्याज मैंने ब्राउन करके रखे हैं, इसका भी पेस्ट बनाना है। तो चलिए पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए इसका पेस्ट बना लिया है। और अब मैं करूँगी सोयाबीन को फ्राई। तो चलिए अब मैं इसको फ्राई कर लेती हूँ। आप रिफाइंड ऑयल में बनाइए या घी में बनाना चाहते हैं तो घी में बनाइए, जैसे मर्ज़ी आपको, लेकिन बस सोया सरसों तेल यूज़ नहीं कीजिएगा। मैं यहाँ आधा आधा करके फ्राई करूँगी, पूरा एक बार में नहीं करना है, नहीं तो चूर हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने पूरा फ्राई कर लिया, बस इतना गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। तो चलिए ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसमें मैं डालूँगी वन टीस्पून चाट मसाला। और यहाँ पे लिया मैंने वन टेबल स्पून गरम तेल है, सरसों का तेल, और इसमें मैं डालूँगी हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। बस इसे चला के अच्छे से इसमें डाल देना है। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा लगने लगता है। तो आप इसे स्किप ना करें, ये ज़रूर डालें। इसके बाद मैं डालूँगी इसमें दही, जो मैंने बताया था 200 ग्राम दही है, तो इसे पूरा डाल देना है और इसे अच्छे से मिला करके इसे आप साइड में रख लीजिए। इसके बाद हम अब ग्रेवी बनाएंगे। तो ग्रेवी के लिए पहले पैन में मैं तेल डालूँगी, उसमें मैं डालूँगी खड़े गरम मसाले और हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, खड़ा ज़ीरा, और इसे हल्का सौटे करने के बाद मैं डालूँगी इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे अच्छे से करीब दो मिनट तक भूनूंगी। तो ये देखिए बस हाई फ्लेम पर भूनना है, बस चलाते रहना है क्योंकि ये जले नहीं। ये देखिए मसाला भुना गया है। तो अब मैं डालूंगी टमाटर का पेस्ट और इसके बाद मैं डालूंगी इसमें थोड़ा सा नमक, क्योंकि टमाटर में नमक जब पड़ता है तो तेल आसानी से छोड़ देता है। तो ये देखिए बस पाँच से दस मिनट इसको भूनना है और पाँच से दस मिनट के बाद ये देखिए टमाटर मेरा अच्छा से भुना गया।
तो अब मैं डालूँगी इसमें सूखे मसाले और इसे भी अच्छी तरह से भुनना है। तो ये देखिए सूखे मसाले बहुत जल्दी जलने लगते हैं, तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी करीब हाफ़ कप और इसके बाद मैं इसे पाँच से दस मिनट तक भूनूँगी। आप थोड़ा थोड़ा पानी डाल डाल के भून सकते हैं। ये देखिए मैंने पानी और डाला है और अच्छी तरह से भुनना है जब तक ये तेल ना छोड़ दे। मसाला भुन भुनने के बाद मैं इसमें डालूँगी ब्राउन किए प्याज मैंने पेस्ट बनाया था। अब इसे ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मेरा मसाला तैयार है। इसके बाद अब इसमें soyabeen_chaap डाल दीजिए और इसके बाद थोड़ा देर भूनना है, क्योंकि soyabeen_chaap भी पहले से फ्राई किया हुआ है, पका हुआ है और दही के साथ अच्छे से ग्रेवी बनी हुई है। तो बस थोड़ा सा पानी डालें और थोड़ी देर इसे बस दो मिनट इसे भुनना है। इसके बाद आप नमक टेस्ट कर सकते हैं, अगर कम है तो यहाँ पे डाल सकते हैं, अगर मिर्ची कम है तो भी आप डाल सकते हैं। मैंने मिर्ची बहुत कम डाला है तो तीखा बिल्कुल परफेक्ट है। आप चाहे तीखा खाते हैं तो आप और डाल सकते हैं। नमक भी मेरा बिल्कुल परफेक्ट है। तो आपको जितनी ग्रेवी रखनी है उसके हिसाब से थोड़ा ज़्यादा पानी डालें, क्योंकि अभी दो मिनट और पकेगा। अब लास्ट में मैं डालूँगी कसूरी मेथी। इसे मैंने हल्का सा रोस्ट करके डाला है क्योंकि इसकी खुशबू और अच्छी आती है। तो वन टेबल स्पून मैंने डाला है कसूरी मेथी और हाफ़ टी स्पून मैंने डाला गरम मसाला पाउडर। अब इसे अच्छे से चला के इसे बस ढक देना है दो मिनट के लिए। दो मिनट में आप देखेंगे इसके तेल भी अच्छे से छोड़ देगा और खुशबू भी बहुत ही अच्छी अभी से आ रही है। तो चलिए अब दो मिनट के लिए इसे ढक देते हैं। दो मिनट के बाद देखिए कितने अच्छे से तेल छोड़ दिया है और कलर भी बहुत ही अच्छा है। soyabeen_chaap बिल्कुल रेडी है। अब इसमें लास्ट में मैं एक सीक्रेट डालूंगी, ये जायफल है। जायफल को आप हल्का सा क्रश करके डालें, ये बिल्कुल रेडी हो जाए उसके बाद डालना है सर्व करते टाइम। तो ये देखिए इससे खुशबू बहुत ही अच्छी आने लगती है। तो चलिए इसे कर लेते हैं अब सर्व। Soyabeen_chaap विद ग्रेवी बनके बिल्कुल रेडी हो गया है। तो इसे मैं टेस्ट करके बताती हूँ ये कैसा बना है। ये देखिए काटने में कितना सॉफ्ट है और मसाला बिल्कुल अंदर तक गया हुआ है। तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा लग रहा है। तो आप ये रेसिपी एक बार घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट में मुझे बताइए कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है और कोई डाउट हो तो भी आप पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही tasty recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।